हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi. नमस्कार, StudyIQ IAS Hindi में आपका स्वागत है। मैं हूं Amrit Upadhyay और इस सीरीज में जिसमें हम अलग-अलग मुद्दों पर अलग-अलग एक्सपर्ट से, अपने फैकल्टी से बातचीत करते हैं, इसमें आज के वीडियो में हम बात करेंगे शॉर्ट नोट्स के बारे में और नोट्स के बारे में। नोट्स बनाना चाहिए या फिर नहीं बनाना चाहिए, या फिर शॉर्ट नोट्स और नोट्स में क्या कोई अंतर है या दोनों एक ही बात है। तो आइए जल्दी से बिना वक्त गवाए बातचीत शुरू करते हैं। अतुल सर हैं हमारे साथ और विरत सर, तो अतुल जी से शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल तो यही आता है कि शॉर्ट नोट्स बनाएं या फिर नोट्स बनाएं या फिर ना बनाएं।
बिल्कुल, इसका तो जवाब बहुत ही सिंपल है, एक शब्द का जवाब है, बिल्कुल बनाएं, ज़रूर बनाएं। देखिए, नोट्स जो होता है UPSC में, ये बहुत ज़रूरी होते हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट काम आपका ये सॉल्व, दो दो पर्पस होते हैं नोट्स बनाने के एक्चुअली। दो प्रमुख कारण हैं जिसमें नोट्स आपकी मदद करते हैं। पहला ये होता है कि मानव मस्तिष्क की जो मेमोरी होती है, जो याद रखने की प्रक्रिया होती है, उसमें कोई भी चीज़ जो आप अपने हाथ से लिखते हैं वो आपको जल्दी याद होती है और देर तक याद रहती है। हम सभी अपने लिव्ड एक्सपीरियंस में इसको देख सकते हैं। आपने शायद आज सुबह का अखबार पढ़ा होगा, आपको शायद कल तक वो याद नहीं रहेगा कि आपने क्या पढ़ा। लेकिन अगर आपने अपने डायरी में कुछ भी, अगर आपने अपने घर की ग्रोसरी की लिस्ट भी बनाई होगी ना कि मुझे आज ये खरीदना है वो खरीदना है, अगर आपने उसको हाथ से लिखा है तो वो आपको चार दिन बाद भी याद रहेगा।
तो याद रहेगा।
ये हम सबका लिव्ड एक्सपीरियंस है। जो चीज़ हमारे हाथ से लिखी जाती है वो हमें ज़्यादा समय तक याद रहती है। तो पहला सिंपल एकदम बेसिक लॉजिक वो ह्यूमन मेमोरी है, मानव मस्तिष्क है। आप जिस चीज़ को लिखेंगे वो ज़्यादा दिन आपके साथ रहेगी, जो आप पढ़ के छोड़ देंगे वो आपके साथ उतने दिन नहीं रहेगी। पहला सिंपल चीज ये है। दूसरा जो एक इसका प्रमुख कारण है वो आ, मेरा एक कॉलेज जूनियर था जो अभी उत्तर प्रदेश में आईपीएस ऑफिसर है। तो एक बार मैं उससे बात कर रहा था तो उसने मुझे एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात कही। उसने कहा कि UPSC की तैयारी में आप 12 महीने आखिरी एक महीने की तैयारी कैसे करोगे इसकी तैयारी करते हो।
इसके लिए पढ़
12 महीने की तैयारी ये होती है कि आखिरी एक महीने कैसे पढ़ना है। तो अभी मान लीजिए आपने पॉलिटी के लिए आपने 100 घंटे के लेक्चर्स देखे, अमरेंद्र सर के देखे, जिसके भी देखे, आपने इकोनॉमिक्स के लिए आपने मेरे लेक्चर्स देखे, रमेश सिंह बड़ी, जो भी आपने किया, बहुत सारी चीज़ें आपने कर ली, बहुत अच्छी बात है। ये बात तो हम, इस बात पर तो हम सभी सहमत हैं कि छः महीने बाद आपको इसमें से बहुत कुछ याद नहीं रहेगा, क्योंकि ये होना है। आप उसको, आप कितना भी रिवाइज करो, आप केवल उसको तो पढ़ते रह नहीं सकते, आपको अगले विषय पर भी जाना है। तो आप छः महीने बाद इसमें से काफ़ी कुछ भूल जाओगे। सवाल ये है कि अगर आपको ये नहीं पता, अगर आपका मान लीजिए प्रीलिम्स मई के महीने में है तो अप्रैल के महीने में आप उसका रिवीजन कैसे करोगे? अगर आपको ये नहीं पता तो इस पढ़ाई का कोई औचित्य नहीं रह जाता। आपको जितना आपने पढ़ा है उसमें से छह महीने बाद आपको कई चीज़ें तो ऐसी भी लगेंगी कि ये मैंने कभी पढ़ा भी है क्या, और ये हम सबके साथ होता है।
तो प्रॉब्लम ये है कि आप नोट्स आपकी ये वाली प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं कि अब आपके पास इतना समय तो होगा नहीं कि आप पूरे बैठ के 500 घंटे के 700 घंटे के लेक्चर्स दोबारा देखें या बैठकर आप चार किताबें दोबारा पढ़ें। अगर आपके पास आपके खुद के नोट्स हैं तो आप देखेंगे कि आपका रिकलेक्शन बहुत जल्दी होगा, बहुत जल्दी आपको याद आएगा। और नोट्स जैसा कि नाम से समझ में आता है कि इतने बड़े मटेरियल के इतने नोट्स बने, तो निश्चित तौर पे वो नोट्स से अगर आप पढ़ेंगे तो आप बहुत जल्दी जो है अपना रिवीजन कर पाएंगे। तो ये दो प्रमुख कारण हैं और ये दोनों बहुत ज्यादा ऐसे कारण हैं जो जिनको आप टाल नहीं सकते, इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। एक तो आपका रिटेंशन आपको याद रहेगा और दूसरा आपकी पुनरावृत्ति में, आपके रिवीजन में आपकी मदद करेगा। तो UPSC की तैयारी मेरे विचार में बिना नोट्स बनाए नहीं हो सकती।
चलिए, तो नोट्स ज़रूर बनाना है, ध्यान से इस बात को समझ लीजिए। लेकिन अब सवाल यही है कि नोट्स बनाते समय अगर लिखना है तो यही समझ नहीं आता कि क्या लिखें क्या छोड़ें, तो नोट्स बनाएं कैसे, ये एक इम्पोर्टेंट सवाल है।
ये बहुत बड़ी दुविधा रहती है बच्चों की, क्योंकि इसमें जो पहली बार UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनसे नोट्स भी कई बार गलत बन जाते हैं। और क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट्स का टारगेट ये होता है कि यार हम पहली बार में निकाल दें, अच्छी रैंक लेकर के आएँ, तो उसमें ये notes making प्रोसेस जो है ये बहुत हेल्पफुल रहता है। तो पहली बात तो ये नोट्स, मतलब जैसे अतुल सर ने बताया, कंसाइज चीज़ होनी चाहिए। और ये भी बिल्कुल सही बात है कि ये ध्यान में रख करके कि क्या हम लास्ट के महीने में, जब एक से डेढ़ महीना हमारे पास बचेगा रिवीजन का, तो क्या उन जो लास्ट के डेढ़ दो महीने हैं उसमें ये सहयोग कर पाएंगे या फिर छः महीने लेंगे, इस चीज़ का ध्यान शुरुआत में रखना पड़ेगा। ये नहीं कि हम पूरा साल निकाल दें फिर इसका ध्यान रखें। तो उसके लिए बेहतर है कि आपने जो टॉपिक पढ़ा हुआ है, जो टॉपिक आप पढ़ रहे हैं, उस टॉपिक को जितना पढ़ सकते हैं, जितना रिवीजन कर सकते हैं, जितनी चीज़ उसके अंदर लेकर के आ सकते हैं, वो एक बार देख लीजिए। ठीक है, फिर भी कुछ ना कुछ छूट जाता है, वो एक अलग बात है। मैक्सिमम चीज़ें कवर कर लीजिए। जैसे सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो बुक्स होंगी आपके पास, आप बुक्स से पूरा चैप्टर एक बार गो थ्रू हो जाइए, देख लीजिए कि क्या चीज़ है, और उस चैप्टर को कहीं और भी खंगाल लीजिए। आजकल यूट्यूब है, इंटरनेट की सुविधा है, आप उनमें में से भी देख सकते हैं कि और क्या चीज़ें इसमें जुड़ सकती हैं UPSC के एंगल से। या फिर अगर आपने आ, कहीं पर कोई कोर्स ज्वाइन कर रखा है, कोचिंग में है, ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं पर भी हैं, तो उनके जो जो अध्यापकों ने वहाँ पर पढ़ाया है, उनकी कही गई जो बातें हैं, उनको भी ध्यान में रख करके फिर जो आपकी किताबें हैं उसमें से उसको पढ़ के अब आपके पास में जो कंक्रीट निकलेगा उसके नोट्स बनाना शुरू कीजिए। तो इसमें पॉसिबिलिटी ये हो जाएगी कि मैक्सिमम चीज़ें आपके उस नोट्स के अंदर समाहित हो जाएंगी। जैसे कि इसको सरल भाषा में समझा जाए, सपोज that आपने क्लास पढ़ा और क्लास पढ़ने के बाद तुरंत नोट बना लिया, फिर आपने एक महीने बाद बुक पढ़ी या फिर दो दिन तीन दिन बाद ही बुक पढ़ी, आपको कुछ और पॉइंट्स मिल गए जो लगा कि ये नोट्स में शामिल होने चाहिए थे, जो लास्ट में हमारे काम आएंगे जब हम रिवीजन करेंगे, तो उसमें वो मिसिंग हो जाएगा।
तो इसलिए बेहतर है कि आप जो चीज़ें पढ़ रहे हैं उनको पढ़ लीजिए, थोड़ा समय ले लीजिए और समय लेकर के अपने नोट्स उस समय के लिए बनाइए जिस समय आपके लिए काम आने वाले। तो एक तो प्रोसीजर ये है। दूसरी बात ये है कि नोट्स में सब कुछ ना लिखें, मतलब ग्रंथ नहीं तैयार करना है। बहुत सारे बच्चों का ऐसा रहता है यार ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है। कई बार लोग बुक्स में अंडरलाइन करके नोट्स बनाते हैं, ये भी होता है, तो उसमें पूरी किताब ही रंगीन होती है, तो इस हिसाब से तो पूरी किताब ही नोट्स हो जाएंगी। तो ये प्रैक्टिस करनी होगी। नहीं आती है तो अगर जैसे हम लोग सजेस्ट कर रहे हैं या तो वैसा करिए, या फिर आपके कोई मित्र हो या फिर जिन्होंने पहले नोट्स बनाए हो उनसे थोड़ी सी सहायता ले सकते हैं। जो फर्स्ट टाइम नोट्स बना रहे हैं उनकी बात अगर की जाए तो उनसे थोड़ी सी सहायता ले लीजिए। उतनी ही चीज़ें लिखिए जितनी हम बाद में रिवाइज कर सकें, है ना। मतलब पूरा ग्रंथ नहीं तैयार करना है कि हमने सारे फोल्डर बना लिए तो वो अपने आप में किताब बन गई। तो अच्छा है कि आप किताब पढ़ लीजिए। तो ये दो चीज़ें हैं जिसका थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। तीसरी बात यह है कि अपने नोट्स को बनाते समय आप जो हाईलाइटेड पॉइंट्स हैं उनको आप, आप किसी मतलब किसी ब्रैकेट में कर लीजिए या वेन डायग्राम में कर लीजिए, अगर कर सकते हैं तो। अगर कोई ऐसे टॉपिक्स आ रहे हैं, कुछ ऐसे नोट्स आ रहे हैं तो उसमें उसको ज़रूर रखें। कोई ज़रूरी नहीं कि नोट्स में आपके स्टेटमेंट वाइज ही चीज़ें हों कि पूरा पूरा लाइन लिख रहे हैं, पूरा स्टेटमेंट लिख रहे हैं, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं। जब मैं ऑनलाइन पढ़ाता हूँ, जैसे जब हम लोग क्लास में पढ़ाते हैं तो कुछ बच्चे नोट्स भेजते हैं, अपने मेंटोर्स हैं फिर भी वो अपने फैकल्टीज़ को, टीचर्स को भेजते हैं। कुछ बच्चों ने नोट्स भेजे हैं, टॉपिक लिखते हैं, टॉपिक लिखने के बाद बाकायदे उसमें जो है लाइन बना करके, एरो बना करके, डायग्राम बना करके लिखते हैं और उसके अंदर छोटे छोटे स्टेटमेंट्स हो जाते हैं। तो उनके लिए वो शायद ज़्यादा सुविधाजनक है, तो ऐसा उन्होंने किया है, उनको याद हो जाता है। अगर आप लोग भी ऐसा कर सकते हैं तो सो फार सो गुड। या फिर स्टेटमेंट वाइज आपको लगता है कि हम स्टेटमेंट वाइज छोटा छोटा लिखेंगे और वो हमारे नोट्स में हमें याद आएंगे बाद के लिए, तो वो भी आपका प्रोसीजर अच्छा हो सकता है। तो ये दो तीन चीज़ें हैं जो शुरुआत में हमें ध्यान रखनी चाहिए।
एक आ, सवाल आता है कि नोट्स बनाएं या शॉर्ट नोट्स बनाएं, तो नोट्स और शॉर्ट नोट्स ये कंफ्यूजन दूर करना बहुत ज़रूरी है।
हाँ, देखिए, शुरुआत में आप शॉर्ट नोट्स नहीं बना पाएंगे। बहुत लॉजिकल चीज़ है कि शॉर्ट नोट्स आइडियली काम करते हैं उन लोगों के लिए जो एक आध बार परीक्षा दे चुके होते हैं, क्योंकि उसमें क्या होता है, शॉर्ट नोट्स में क्या होता है, आपका जो नॉलेज का, जो आपके ज्ञान का जो गैप है वो भर चुका है, आपको आता है, लेकिन आप उसमें कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें ऐड ऑन करते हो। तो शॉर्ट नोट्स का जो लाभ होता है, शॉर्ट नोट्स से मेरा मतलब यह है, पहले मैं परिभाषा क्लियर कर दूं, शॉर्ट नोट से मेरा मतलब यह है कि बिल्कुल ही आधे आधे वाक्य की बस चार चीजें लिखना।
हम्म।
जैसे अगर मैं मान लीजिए स्वतंत्रता या समानता के अधिकार की बात कर रहा हूं या फिर मैं राजकोषीय घाटे की बात कर रहा हूं, तो मैं केवल आधे आधे लाइन के चार पॉइंट लिखूं, बस ये मेरे लिए शॉर्ट नोट्स है। लेकिन राजकोषीय घाटे को आप ऐसे नहीं बता सकते। अगर आप उसका राजकोषीय घाटे का एक कॉन्सेप्ट के तौर पर नोट्स बना रहे हैं पहली बार, तो आप फिर आधे आधे वाक्य के चार पॉइंट्स में नहीं इसको समझा सकते, आपको थोड़ा सा और बनाना पड़ेगा।
तो अगर आप पहली बार ये परीक्षा दे रहे हैं तो आपको एक राउंड तो नोट्स का लगेगा।
हम्म।
ये शॉर्ट नोट्स का जो प्रैक्टिस होता है ये आमतौर पर जो लोग परीक्षा दोबारा देते हैं कि पहली बार आपने दिया, आपका मान लीजिए किसी भी चरण में आपका चयन नहीं हुआ तो आप दोबारा पढ़ाई करते हैं, और निश्चित तौर पर आप दोबारा पढ़ाई कर रहे हैं तो आप नई चीजें सीखते हैं या फिर नया करंट अफेयर्स होता है तो वो नया करंट अफेयर्स वो आप शॉर्ट नोट्स की फॉर्म में ऐड करेंगे। लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट के लिए मेरे ख्याल से शॉर्ट नोट्स जो है वो उचित नहीं है, मतलब मैं उचित नहीं मानता उसको। वो आपको, वो गलत डायरेक्शन में आप जा रहे हैं, आपको उससे ज्यादा ज्ञान चाहिए जितना उसमें आ सकता है।
ठीक है। और कुछ लोग नोट्स बनाने में ही इतना टाइम लगा देते हैं कि वही अपने आप में एक बड़ा काम हो जाता है। जैसे पाँच घंटे मैंने पढ़ाई की और तीन चार घंटे नोट्स बनाए, तो अलग अलग कलर से बनाए, लाल से, हरे से, नारंगी से,
हाँ सर, कुछ ऐसा रहता है, कुछ बच्चे होते हैं जो इस बात को बहुत महसूस करते हैं कि नोट्स बहुत ही क्लियर हैंड राइटिंग में होना चाहिए और बहुत ही सुंदर होना चाहिए।
स्वर्णिम अक्षरों में लिखा हुआ होना चाहिए।
हाँ, सुंदर होना चाहिए। उसके लिए विभिन्न रंगों के पेन, स्केच, ये सब चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे। फिर उसमें डिज़ाइन भी बनाएंगे, किनारे किनारे बढ़िया से ब्रैकेट बनाएंगे, तो वो ब्रैकेट्स भी कई बार फिल किए जाते हैं कलर करके। कई बार शायद ये हम आ, किसी चीज़ को शोकेस करने के लिए या किसी को रिप्रेजेंट करने के लिए उद्देश्य से कर रहे हैं तो ठीक है यार, प्रेजेंटेशन टाइप का नहीं बनाना है नोट्स। ये तो प्रेजेंटेशन हो गया कि आप कहीं दे रहे हो, आपने नोट्स बना करके किसी को दे दिए, कलरफुल हैं, वो अट्रैक्ट कर रहे हैं। जैसे एन सी वगैरह में देखिए, एन सी बनी है बच्चों के लिए, हम लोग उससे सहायता ले लेते हैं, UPSC की प्रिपरेशन कर लेते हैं, एक अलग बात है, लेकिन बेसिकली बच्चों के लिए बनी है। और फिर उसमें नोट्स बने, और उसमें अगर आप देखेंगे, आप तो जो नई एन सी आई उसमें भी जो तथ्यगत चीज़ें हैं वो थोड़ी लिखी हैं, नोट्स बहुत हैं उसमें। एक ब्रैकेट बना होगा वो कलरफुल होगा, फिर एक ब्रैकेट बना होगा वो कलरफुल होगा। वैसा बच्चों के लिए ठीक है, लेकिन आप UPSC में अपने लिए नोट्स बना रहे हैं। सबसे बड़ी बात है कि आपके नोट्स सिर्फ आपके हैं। वो जब आप टॉप कर जाएंगे तो वो आपके भले ना रह जाएं, फिर आपके सारे ले जाएंगे, टॉपर्स के नोट्स कहलाएंगे फिर वो। लेकिन अभी आपके लिए आपके नोट, तो अभी उतना टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। जो भी आपकी साधारण सी हैंड राइटिंग है, जिसको फिर वही कहूँगा मैं, जो आप बाद में पढ़ सकें। कई बार नोट्स लोग ऐसे ही बनाते हैं, लाइव क्लास के साथ बना रहे, इतना घसीटा राइटिंग में उसको लिखा है, बाद में खुद ही समझ में नहीं आ रहा है कि ये क्या नोट्स बनाया था।
कि बाद में खुद ही नहीं समझ में आता।
तो वो भी नहीं करना है, और इतना सजाना भी नहीं है कि कल को किसी पब्लिकेशन में छपने के लिए देना हो तो एक अलग बात है। तो उसको साधारण रखिए और बस दो पेन बहुत हैं, दो पेन बहुत हैं।
टाइम टाइम को का इम्पोर्टेंस को समझना होगा, ऐसा नहीं कि नोट्स ही बनाने में ज़िंदगी निकल जाए। <laughs> और एक सवाल ये आता है कि जैसे मैं कोई चैप्टर पढ़ रहा हूँ, मुझे आज समझ में आया कि भाई इसमें ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है, मैंने एक नोट्स बना लिया और ऑल ऑफ द सडन मैं रिवाइज करने बैठा और मुझे ध्यान आया या फिर कोई नई जानकारियाँ मिल गई या फिर उस पर सुप्रीम कोर्ट का कोई वर्डिक्ट आ गया, तो अब मुझे लगता है कि ये जानकारी तो रह गई, तो अब क्या करें फिर, नोट्स तो बना हुआ है अपना,
मैं आपको बताता हूँ, मैं नोट्स बनाने का एक सबसे साइंटिफिक तरीका मैंने पहले भी कई बार बताया है अलग अलग वीडियोस में। उसका एक स्टैंडर्ड तरीका है जो सबको फॉलो करना चाहिए। अब एक तो आप नोट्स जो बना रहे हैं उसको आप लूज शीट्स पे बनाएं, ए फोर शीट्स आप लेके आएं, उस पर नोट्स बनाएं। एक तो उससे आपको अनरूल्ड कॉपी पे लिखने की आदत पड़ेगी, जो कि बड़ी आदत है। आप कुछ भी कहें UPSC में आप कितना, हाँ, और साफ सफाई का प्रभाव पड़ता है।
वरना वरना लिखना यहाँ से शुरू करते हैं, लिखते लिखते ऐसे चले जाते हैं।
आप जब आंसर लिख के आते हैं तो भले ही आप कोई बहुत, जैसा विरद ने बोला, बहुत सजा के लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन कम से कम वो स्वच्छ तो लगना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। अनरूल्ड आप ए फोर शीट्स पर लेकर आएँ और आप उसके बीच में, हर कागज़ के बीच में एक लाइन खींचते हैं। बहुत स्टैंडर्ड तरीका है ये, मैंने तो आप, और ये कोशिश करें कि आधा आधा करें। तो आप जो नोट्स बना रहे हैं केवल आधे पार्ट में ही बनाएं, ठीक है। आपको लगेगा कि आपका पेज का बाकी हाफ वेस्ट हो रहा है, लेकिन मैं आपसे दावे के साथ कह सकता हूं आपको जो बची हुई हाफ जगह है वो कम पड़ने वाली है। जैसे मान लीजिए नागरिकता आप पढ़ रहे हैं, क्योंकि अभी संशोधन अधिनियम बड़ी चर्चा में था, आपने नागरिकता चैप्टर पढ़ा, नागरिकता प्राप्त करने के तरीके जो हैं आपने उसके नोट्स बना लिए। अभी एक स्टैटिक नोट्स है लक्ष्मीकांत से या पी टू आई बैच में आप जहां भी पढ़ रहे हैं वहां से आपने वो लिख के नोट्स बना लिए। अभी नागरिकता संशोधन अधिनियम संसद में आया, अब आपके पास एक नया करंट अफेयर्स का टॉपिक हो गया, और नागरिकता से जुड़े उत्तर में अब अगर आप ये नहीं लिख के आएंगे तो आपको नंबर कम मिलेंगे अब, क्योंकि ये तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है आजकल। तो अब आपको क्या करना है, जैसे ही आप अखबार पढ़ रहे हैं, आपने देखा कि भाई नागरिकता से जुड़ा हुआ एक न्यूज आया है, तो आपको बस करना ये है कि आपको नागरिकता वाला अपना फोल्डर निकालना है जहां पे आपकी ए फोर शीट्स में नोट्स थे, वो आपने जो आधा पेज खाली छोड़ा था आपको उसमें बस यहाँ पे शॉर्ट नोट्स काम आएंगे, पिछले वाले सवाल से भी। यहाँ पे आप ये कर सकते हैं कि उस करंट अफेयर्स का शॉर्ट नोट्स डाल दीजिए, नागरिकता संशोधन अधिनियम इन इन देशों से, इन तीन देशों से इन इन धर्मों के लोगों को नागरिकता मिलने की प्रक्रिया जो है उसको तीव्र किया गया है। बस आप जल्दी जल्दी, सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट इस पर अभी आ गया है, अवेटेड है सुप्रीम कोर्ट ने, जो भी इसमें अब सुप्रीम कोर्ट में अभी इसमें सुनवाई चल रही है, आगे कुछ और आता है आप उसमें और ऐड करते जाएं, और ऐड करते जाएं, और ऐड करते जाएं। अभी तो हम हम आज की बात कर रहे हैं। अब जैसे दिल्ली में कितने कुछ लोगों को नागरिकता दी भी गई थी हाल ही में, वो न्यूज़ में आई थी, गृह सचिव ने उनको सर्टिफिकेट दिए थे। आपने ये न्यूज़ पढ़ी, फिर से आप डाल दीजिए कि पहले लॉट को नागरिकता मिली, इतने लोगों को नागरिकता मिली। फिर मान लीजिए अभी अगले साल कुछ और हो गया, उसको भी डालते जाइए। तो अब हो सकता है वो पेज आपको कम पड़ जाए कि वो आधा भर जाए आपका, कोई बात नहीं, आप एक दूसरा पेज लीजिए, उसमें स्टेपल कर दीजिए और उसमें आप, ये आपको फायदा होगा।
ए फोर से बनाने से यही फायदा होगा।
और मैं आपको अब एक बार मैं आपको लार्जर पिक्चर दिखाता हूं उसके भविष्य की। आप जब भी अपना नागरिकता चैप्टर एक बार आंख बंद करके सोच के देखिए, आप नागरिकता चैप्टर रिवाइज करने बैठे, आपके सामने वो हो सकता है एक पूरी भरी हुई ए फोर है, या फिर हो सकता है उसमें स्टेपल करके और ए फोर जोड़ा हुआ है।
आपके पास नागरिकता का सारा स्टैटिक कंटेंट है और पिछले एक डेढ़ साल में उससे जुड़ा जितना भी करंट अफेयर्स हुआ है वो सारा का सारा उस पेज पर है। तो इससे बेहतर तैयारी आपको कोई किताब नहीं करा सकती। ये आपका अल्टीमेट रिवीजन है। अगर आपने वो पन्ना पढ़ लिया जो आपने अपने हाथ से लिखा है, किसी से लिखा भी, किसी टॉपर का नोट्स नहीं है वो, वो आपके अपने हाथ से लिखा हुआ पन्ना है। अगर आपने ये पेज पढ़ लिया तो अब आपसे नागरिकता में कोई ऐसा सवाल बनाना बड़ा ही मुश्किल है, असंभव तो मैं नहीं कहूंगा, लेकिन बहुत ही मुश्किल है ऐसा कोई भी सवाल बना पाना जो उसके बाहर से आए। तो नोट्स बनाने का सही तरीका यह है, क्योंकि आप नई चीजें तो होंगी तो उसको जोड़ने का अरेंजमेंट आपको करना पड़ेगा अपने नोट्स में। तो आधे पेज का यूज करें, आधे पेज को हमेशा करंट अफेयर्स के लिए छोड़ें, या फिर जैसा विरद ने कहा था कि आप हो सकता है किसी और सोर्स से पढ़ें, आपने पहले किताब से पढ़ा, आपने कुछ लिखा, उसके बाद आपने P two I batch join किया मान लीजिए, उसके बाद आपको चार नई चीजें पता चली तो आप उसको भी वहां पर जोड़ सकते हैं। लेकिन आइडिया यह है कि नागरिकता का मेरे पास, नागरिकता का मेरे पास एक दस्तावेज होना चाहिए।
हाँ, हो जाना चाहिए।
ये एक दस्तावेज है, ये मेरे लिए उस चैप्टर का सब कुछ है। मैंने ये पढ़ लिया, अब मेरा चैप्टर खत्म हो गया। ये नोट्स बनाने का आपका अल्टीमेट एम होना चाहिए, आखिरी लक्ष्य आपका ये है नोट्स बनाने का।
तो आप बैच में भी जो बच्चे होते हैं वो भी नोट्स बनाते हैं, उनको भी बताते हैं।
बिल्कुल बैच में हम इसमें कई तरह के नोट्स आपको प्रदान भी करते हैं। मैं आपको बताता हूँ, एक तो बैच, बैच में आपको जो हम पढ़ा रहे हैं उसका एक क्रक्स मिलता है। क्रक्स जो होता है वो प्रिंटेड समरी होता है, वो मतलब वो टाइप्ड फाइल है, वो, वो एक क्रक्स समरी आपको मिलती है। वो बेसिकली आप ये मान लीजिए किताब का एक मिनिएचर वर्जन है। किताब तो बहुत बल्कि हो जाती है और किताब कई बार UPSC के लिए लिखी भी नहीं होती।
हम्म।
एक तो एक क्रक्स मिलता है, दूसरा बैच के साथ आपको हैंड रिटन नोट्स भी मिलते हैं।
हम्म,
हैंड रिटन नोट से फर्क क्या पड़ता है कि कोई इम्प्रॉम्प्टू डायग्राम है, जैसे मान लीजिए टीचर कुछ पढ़ा रहा है और वहां पर जैसे इकोनॉमिक्स में मैं बहुत सारे चित्र बनाता हूं, बहुत सारे डायग्राम्स बनाता हूं, तो वो डायग्राम्स वो है वो आपको वहां पर बने हुए मिलेंगे क्योंकि वो हैंड रिटन है, किसी व्यक्ति ने क्लास के साथ हाथ से वो बनाए हैं। तो ये दो चीजें तो आपको मिलेंगी ही मिलेंगी। लेकिन इसके बावजूद मैं रेकमेंड सबको ये करता हूं कि आप जो है अपने खुद के नोट्स भी बनाइए।
हम्म।
तो ये तीन तरह के नोट्स आपके पास होंगे, जिनमें से क्रक्स को तो मैं रेफरेंस मटेरियल बोलता हूं, वो एक्चुअली नोट्स नहीं है, वो रिवीजन में आपके काम नहीं आएंगे, वो प्रॉब्लम में काम आएंगे कि अगर आपको कोई डाउट आया तो आप क्रक्स पे जाके उसको ढूंढ सकते हैं। रिवीजन आपका होगा आपके हैंड रिटन नोट्स से, और जो, जो आप खुद लिख रहे हैं उससे, और जो आपको हम हैंड रिटन नोट्स दे रहे हैं उनसे। इन दो तरीकों से आपका रिवीजन होगा।
चलिए, तो P2I बैच में भी जो बच्चे पढ़ रहे हैं, जो देख रहे हैं इस वीडियो को, वो ध्यान रखें कि प्रीलिम्स टू इंटरव्यू बैच में जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जिन्होंने एडमिशन लिया है, उनको भी अपने नोट्स बनाने चाहिए। क्यों? क्योंकि ये वो हथियार है जो आप एग्जामिनेशन हॉल के ठीक बाहर तक इसी को लेकर जाएंगे। ना आप वीडियो देख पाएंगे, ना किताबें लेकर जा पाएंगे, किताबों को पढ़ पाएंगे, ऐसा नहीं होगा। तो इतने संक्षिप्त में बना लेंगे धीरे धीरे कि जाने के पहले उसको अच्छे से रिवाइज कर लें। और प्रीलिम्स टू इंटरव्यू की बात आई है तो मैं चाहूंगा कि प्रीलिम्स टू इंटरव्यू बैच क्या है इसके बारे में भी जरूर बता दें।
प्रीलिम्स टू इंटरव्यू बैच, जिसको हम लोग StudyIQ में शॉर्ट में P2I बोलते हैं, इसमें आप प्रारंभिक परीक्षा से लेकर के इंटरव्यू तक की पूरी तैयारी करते हैं।
तैयारी में क्लास जो आपको डेली लाइव क्लासेस मिलती हैं वो तो मिलेंगी ही, और इसके अलावा आपको डेली बेसिस पे एक करंट अफेयर्स की क्लास मिलेगी और सी सेट की क्लास मिलेगी जो जीएस के अपार्ट फ्रॉम रहती है। इसके अलावा आप प्रीलिम्स की जब तैयारी कर रहे होंगे तो प्रीलिम्स के लिए आपको एक अलग से बैच मिलेगा जो कि क्रैश कोर्स की तरह काम करेगा। फिर मेंस में भी आपको एक अलग से बैच मिलेगा जो क्रैश कोर्स की तरह काम करेगा, लेकिन इसमें एक स्पेशलिटी है कि अगर आप प्रीलिम्स क्वालिफाई करते हैं तो वही क्रैश कोर्स आपको StudyIQ निःशुल्क आवासीय सुविधा के साथ देती है। तो आप दिल्ली आते हैं और आपको यहाँ पर रहना खाना सब फ्री रहता है और पढ़ते हैं। इसके बाद इंटरव्यू प्रोग्राम रहता है। अगर आप मेंस क्वालिफाई करते हैं तो इंटरव्यू के लिए आगे का चरण है और इंटरव्यू में आपकी पूरी प्रिपरेशन कराई जाती है और दो मॉक इंटरव्यूज़ भी आपके करवाए जाते हैं और उसके पहले आपकी सारी प्रैक्टिसेस और सारी चीज़ें रहती हैं। साथ ही साथ आपको इसमें बुक्स वगैरह जो हैं वो सब यहाँ से अवेलेबल करवाई जाएंगी। जैसा कि अभी अतुल सर ने कहा क्रक्स नोट्स वगैरह सब रहेंगे, लेकिन फिर भी सजेशन यही है कि अपने नोट्स खुद बनाएं। तो इन शॉर्ट P2I यही है जिसमें आप प्रीलिम से इंटरव्यू तक पूरी तैयारी करेंगे।
चलिए, तो जब P2I में इतनी सुविधाओं के बाद भी हम सजेस्ट कर रहे हैं कि नोट्स अपना बनाना चाहिए, तो इस बात को ध्यान रखिएगा। कैसे बनाना चाहिए वो अभी अभी आपने सुना, अतुल सर ने बताया। तो आज इस कार्यक्रम में इतना ही रखते हैं। आप लोगों का बहुत शुक्रिया, आप लोगों को ज़रूर इससे फ़ायदा मिला होगा। इसके अलावा आपके जो भी कमेंट्स हैं तो कमेंट्स में बॉक्स में आप इंसर्ट कर दीजिएगा, लिख दीजिएगा, तो हमारे तक पहुंच जाएगा। और दूसरा, जो लोग P2I में एडमिशन लेना चाहते हैं उनको कुछ नहीं करना है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उस पर क्लिक कर लीजिए या फिर StudyIQ dot com पर जाकर हिंदी का कोर्स देख लीजिए। तो बहुत शुक्रिया, नमस्कार। हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.